पंजाब दे दो दिना दे दोरे ते पॉंचे आमादमी पार्टी दे कौमी कन्वीनर अते दिली दे मुखमंतरी अर्विंद केजरिवाल वल्लों अमरत से जिले विचे प्रेस कॉंफरेंस कीती जारी है केजरिवाल ने किहा कि मेरे कोल पंजाब दे बहुत सारे अध्यापकारे ने अध्यापकाने दिस्या कि बहुत सारे सरकारी स्कूलां विच अध्यापक ही नहीं हन कई स्कूलां विच तान सारे बच्यानों पड़ा उनलाई सिरफ एक ही अध्यापक है पंजाब दे सरकारी स्कूलां दा बुरा हाल होया पिया इजरान उन्हान ने मुख मंत्री चरंजीत सिंग चनी नूँ अपील कीती कि अधियापकांदिया मंगानू तुरंत परवान करन नते जेकर उन नहीं कर देता पंजाब विच आम आदनी पार्टी सरकार बनंते अधियापकांदिया मंगानू पहल दे अधारते हाल करेगी दिल्डे सरकारी स्कूलां दी जिमें काया पलट किती गई है उससे तरह पंजाब दे स्कूलां दी भी किती जावेगी इस तोरां ककथ नो सम्बोधन कर दे हर्विंद केजळिवाल ने पंजाब दे अधीयापकांदियां देतीयाystem ने और नो कहा किए कि पंजाब दे अंदर अधीयापकांदियापका नो 북 दिया महौल दे मंगे ते सिख्यादे खेतर विच क्रांगति लाएके आमांगे पिछले एक टेड महीने से मेरे पास पंचाब के अलग-अलग विलाखों से अलग-अलग शित्रों से टीचर्स मिलने के लिए आ रहे हैं। कॉलेज के टीचर्ज आ रहे हैं, कच्छे टीचर्ज आ रहे हैं, पक्के टीचर्ज आ रहे हैं, हर किसल के टीचर्ज आ रहे हैं, प्राइबिट स्कूलों के टीचर्ज आ रहे हैं उन्होंने बताया कि पंजाब में खासकर सरकारी स्कूलों का बहुत बुरा हाई 24 लाख बच्चे पंजाब के सरकारी स्कूलों में बढ़ते हैं इन 24 लाख बच्चों का विश्च अंदकार में पढ़ाई के नाम पे कुछ भी नहीं है उन्होंने बताया कि बहुत सारे सरकारी स्कूल ऐसे हैं जिनमें एक भी टीचर नहीं है साथवी साथवी क्लास तक के स्कूल ऐसे हैं जिसमें एक भी टीचर नहीं है कई स्कूल ऐसे हैं जिसमें केवल एक ही टीचर है सारी क्लासे के लिए सातों क्लासे के लिए एक ही टीचर है और उन्होंने बखाया कि सरकार ने उसके उपर पताही करवा दी और उसके उपर लिदिया स्मार्ट स्कूल उनको स्मार्ट स्कूल बना दिया जब 2015 में दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी दिल्ली के सरकारी स्कूलों का भी इतना ही बुरा हाल था बहुत बुरा हाल था सरकारी स्कूलों में दिल्ली के सरकारी स्कूलों में भी पढ़ाय के नाम पे जीड़ों के लोग अगर कोई गरीब आदमी थोड़ा सा भी पैसा कमा लेता था तो वो पोशिश करता था, मैं अपने बच्चे को किसी बगल के प्राइवेट स्कूल में बढ़ा दा, सरकारी स्कूल से नाम कटवा लेता था, प्राइवेट स्कूल में भीज़ देता, लेकिन आज 7 साल के बार, दिल्ली के सरकारी स्कूलों की काया पलट गई अधिकूल, इतना दिल्ली के सरकारी स्कूलों के नतीजे, अगर मैं अपनी तारीफ करूं तो उसका फाइदा नहीं है, नतीजे कैसे आ रहे हैं, नतीजे 99.7% नतीजे आ हैं सरकारी स्कूलों, प्राइवेट स्कूलों के भी इतने अच्छे नतीजे नहीं है, प्राइवेट स्कूलों को करेंगे दस ये कि बीते कल भी अर्विन केजरिवाल ने मोगा विख्या ओरता ले वड़े अलान कर दिया किया सी कि आम आदमी पार्टी दी सरकार बननते पंच्राब विच अठारा साल तो उपर हर औरत दे खाते विच एक घजार रुपईया आवेगा इसे नाले उनना केहा कि हुण हर लड़की कॉलेज जा सके गया ते औरत तै करेगी कि वोट किसनों पौनी है इस तो बात दे शाम नो हो लो दे आना पहुंचे जिते उनना ने आटो चाल का नल गलबात कर देया कई वादे भी कीते ते इस दुरान एक ड्राइवर दे आटो व वालते आमादमी पार्टी नो एक मौका देके वेखन अमरच तों पीबीसी न्योंज लेई ब्योरो रिपोर्ट